Hello, good morning. Good morning Saumya, Abhishek, Jyoti, Ruby, Rahul, Malay Tiwari ji. Malay ji, आपके प्रश्नों को मैंने देखा टेलीग्राम पे, मैं क्लास ओवर होने के बाद उनके आंसर कर दूंगी, ठीक है मलय जी। Pankaj good morning, Prashant, Rahul, Mandeep, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। मैं पूजा Mahendras आप लोगों का Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, आज है 24 अप्रैल और 24 अप्रैल हमारे, अगर हम बात करें तो गांधी जी की विचारधारा से बिल्कुल यहाँ पे जुड़ा हुआ है आपका 24 अप्रैल, क्योंकि आज के दिन हम सेलिब्रेट करते हैं पंचायती राज दिवस। आप सभी जानते हैं कि भारत में तीन लेवल की पंचायत होती हैं और ये जो पंचायत की व्यवस्था की गई है ये हमारी बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन से की गई है। तो बलवंत राय मेहता कमेटी हो गया, अशोक मेहता कमेटी हो गई, इन सब का संबंध जो है वो आपकी पंचायत से है। तो आज है पंचायती राज दिवस। हर साल 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस सेलिब्रेट करते हैं। तो आइए कुछ और इम्पोर्टेंट डेज जो अप्रैल महीने में पड़ते हैं हम उनको देखेंगे और उसके बाद पंचायती राज दिवस को थोड़ा डिटेल में समझेंगे, ठीक है। तो जल्दी से फटाफट एक बार लिंक को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, जो लोग भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो रेलवे हो, बैंकिंग हो, एसएससी हो, तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं डेली मॉर्निंग 6:30, जहां पर हम देश दुनिया की सभी बड़ी खबरों की बातें करते हैं। तो current affairs की शुरुआत करने से पहले सर ने आपको एक लिंक सेंड की है, तो आप उस लिंक पे क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पीडीएफ के लिए परेशान मत होइएगा, कमेंट आते रहते हैं लगातार टेलीग्राम पे कि पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड होगी। तो सर ने आपको लिंक शेयर की है, आप उस लिंक के जरिए पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर, सबसे पहले बात करते हैं हम इंपॉर्टेंट डेज के साथ। तो एक अप्रैल, एक अप्रैल को हमने उत्कल दिवस सेलिब्रेट किया था, मतलब उड़ीसा फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया था। 2 अप्रैल को हम गुड फ्राइडे मनाते हैं, साथ ही साथ world autism awareness day celebrate करते हैं। ऑटिज्म एक मानसिक बीमारी है जो बच्चों में होती है। Inclusion, inclusion in the work place, challenges and opportunity in the post pandemic world इसकी थीम थी। 4 अप्रैल को international day of mine awareness celebrate किया, जिसकी थीम थी प्रिजर्वेंस पार्टनरशिप एंड प्रोग्रेस। इसके अलावा मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट माइंस के बारे में भी बताया था, जैसे कि आपको मैंने कूलगढ़ी और कालगढ़ी के बारे में बताया था, मझगांव के बारे में बताया था, जादूगोड़ा के बारे में बताया था, खेतरी। तो ये सभी हमारे कुछ माइंस हैं, तो इनके नाम में बारे में याद रखना है आपको। 5 अप्रैल को हमने नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया था, जिसकी थीम थी सस्टेनेबल शिपिंग बियॉन्ड कोविड नाइन्टीन। साथ ही साथ 5 अप्रैल को ही हमने इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस भी सेलिब्रेट किया था। 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट किया था, बिल्डिंग अ फेरियर और हेल्दियर वर्ल्ड इसकी थीम रही थी।
10 अप्रैल को वर्ल्ड होम्योपैथी डे सेलिब्रेट किया, जिसकी थीम थी homeopathy road map for the integrated medicine. Homeopathy जो होती है उसके बारे में, उसकी मेडिसिन के बारे में, उसकी थेरेपी के बारे में लोगों को अवेयर कराने के लिए हर साल ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। अच्छा, 11 अप्रैल को क्या है तो कस्तूरबा गांधी की याद में हर साल 2003 से हम national safe motherhood day celebrate कर रहे हैं, जिसकी थीम क्या थी? Keep mothers and the newborn safe from the COVID nineteen या कोरोना वायरस। अनुज जी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में बातें चलती हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप बस समझिए, है ना, अभी तक आप समझिए कि ठीक है आ, कि किस तरीके से कार्यक्रम चल रहा है। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बातें की जाएंगी। 12 अप्रैल को international day of human space flight हम सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि इस दिन भारत से, सॉरी, इस दिन वर्ल्ड से जो है वो पहली स्पेस फ्लाइट भेजी गई थी स्पेस में, और पहले व्यक्ति जो गए थे वो यूरी गैगरिन गए थे। 13 अप्रैल को international day for street children observe किया गया था। साथ ही साथ 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था अमृतसर में, वैसाखी का दिन था, जनरल डायर के कहने पर यह हुआ था। अगली बात करेंगे 14 अप्रैल को भीम जयंती सेलिब्रेट की, जिसको हम बाबा साहब अंबेडकर जयंती के नाम से भी जानते हैं। साथ ही साथ वर्ल्ड चगास डिसीज डे को भी सेलिब्रेट किया गया था। अच्छा, 15 अप्रैल को क्या था? वर्ल्ड आर्ट डे था। 16 अप्रैल को इंडियन रेलवे डे सेलिब्रेट किया था, क्योंकि 1853 में यहीं से आपने रेलवे की शुरुआत की थी। Lord Dalhousie father of Indian railway कहलाते हैं। वर्ल्ड वॉइस डे भी जो है वो 16 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया, जिसकी थीम थी one world and many voices. अब बात करेंगे 17 अप्रैल को, तो 17 अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे सेलिब्रेट किया था, जिसकी थीम थी adapting to the change sustaining care in the new world. Haemophilia एक जेनेटिक बीमारी है जिसके कारण रक्त का या ब्लड का क्लॉट नहीं जमता है। 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे सेलिब्रेट किया था। आपको पता है कि भारत में जो है वो 38 हेरिटेज साइट है यूनेस्को की, और जिसकी थीम थी complex past and diverse future. Good morning सभी को, good morning Ganesh Pandey ji, very very good morning. 19 April को वर्ल्ड लीवर डे सेलिब्रेट किया था। लीवर जो होता है वो मानव शरीर की ह्यूमन बॉडी की लेबोरेटरी कहलाती है, प्रयोगशाला कहलाती है। And this is the second largest organ of the human body. हमारे शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग जो होता है वो लीवर होता है। 21 अप्रैल को national civil service day celebrate किया था। साथ ही साथ 21 अप्रैल को ही हमने world creativity and innovation day celebrate किया था। अब सबसे इंपॉर्टेंट डे जो अप्रैल महीने में पड़ता है वो है अर्थ डे। 22 अप्रैल को हमने अर्थ डे सेलिब्रेट किया था, रिस्टोर आवर अर्थ। चलिए 23 अप्रैल को हमने वर्ल्ड बुक डे सेलिब्रेट किया था। अब बात कर लेते हैं 24 अप्रैल, मतलब आज की। तो आज है नेशनल पंचायती राज डे, 24 अप्रैल, ठीक है। हालांकि ये जो पंचायती राज की भारत में पंचायत होना चाहिए, ये हमारे डीपीएसपी मतलब directive principle of state policy, मतलब राज्यों की नीति निर्देशक तत्व का हिस्सा रहा है। मतलब आप कह सकते हैं कि जो पंचायत होना चाहिए ये चैप्टर नंबर आपका 4 डीपीएसपी में मिल जाएगा आपको, आर्टिकल नंबर चालीस में। ये गांधी जी चाहते थे कि हमारे जो गांव होते हैं उनकी भी भूमिका होनी चाहिए, उनके डेवलपमेंट के लिए उनका रिप्रेजेंटेटिव भी होना चाहिए, इसलिए भारत में पंचायती राज की व्यवस्था की गई। पहली जो पंचायत थी वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय नागौर राजस्थान में ओपन की गई थी। हर साल हम 24 अप्रैल को जो है वो नेशनल पंचायती राज डे सेलिब्रेट करते हैं। और इस दिन कब से सेलिब्रेट करते हैं? तो जब डॉक्टर मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट थी हमारे पास 2010, तो 2010 से हर साल हम जो है वो पंचायती राज सेलिब्रेट करते हैं। हमारे भारत में तीन लेवल की पंचायत होती हैं, ठीक है। इसके अलावा एक तो आपकी तीन लेवल की पंचायत होती है और इसके अलावा क्या है हमारे पास, कौन सा अमेंडमेंट आपको देखने मिलेगा, आइए हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। आज के दिन क्या होने वाला है। तो आज के दिन जो नरेंद्र मोदी जी हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा एक एप्लीकेशन लॉन्च की जाने वाली है जिसका नाम है स्वामित्व। स्वामित्व का मतलब है survey of villages and mapping with improvise technology in the village area. तो ग्रामीण क्षेत्रों में बेहतर प्रौद्योगिकी के साथ गांव और मानवीय मानचित्रण का सर्वेक्षण शुरू करना। तो आज के दिन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये एप्लीकेशन को लॉन्च किया जाएगा जिससे गांव की भागीदारी को और भी ज्यादा सशक्त किया जा सके और भी ज्यादा गांव की भागीदारी को बढ़ाया जा सके। National Panchayati Raj Day will witness a national wide round out of the Swamitva scheme and the coffee table book. तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस की जो स्वामित्व योजना है उसको कॉफी टेबल बुक के अंतर्गत भी शामिल किया जाएगा। इसके अंतर्गत चौहत्तर हजार अभी तक गांव जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं और लगातार गांव का पार्टिसिपेशन जो है वो हमारे यहाँ पे बढ़ रहा है। अच्छा, अब इसके बारे में और बात कर लेते हैं कि भारत में तीन लेवल की पंचायत है, जैसे कि मैंने कहा, एक तो डिस्ट्रिक्ट लेवल होती है, फिर ब्लॉक लेवल होती है और फिर गांव या विलेज लेवल की पंचायत होती है। अब पंचायतों की व्यवस्था करने के लिए सबसे पहले तो अशोक मेहता कमेटी ने कहा था कि दो लेवल की पंचायत होनी चाहिए, जबकि बलवंत राय बलवंत राय मेहता कमेटी ने कहा था कि तीन लेवल की पंचायत होनी चाहिए। तो हम बलवंत राय मेहता कमेटी की बातों को फॉलो करते हैं और उनके अकॉर्डिंग तीन लेवल की पंचायत हमने बनाई है। अच्छा, पंचायती दिवस को बनाना हमने 2010 से शुरू किया था डॉक्टर मनमोहन के समय। साथ ही साथ अगर पंचायतों की बात करें तो ये कहाँ पर मिलेंगी, तो ये पंचायत जो है वो हमने 73 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी है। तिहत्तरवें नंबर के संविधान संशोधन के अंतर्गत पंचायती राज सिस्टम को जोड़ा गया है। ये आपको शेड्यूल नंबर 11 में मिल जाएगा। तो हमारी अनुसूची नंबर 11 में, अनुसूची नंबर 11 में और चैप्टर नंबर 9 में आपको पंचायती राज सिस्टम के बारे में देखने को मिलेगा। तिहत्तरवां नंबर का संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ आप एक और चीज याद रख सकते हैं, सेवेंटी फोर्थ नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अब देखिए, जिला लेवल पे जिला पंचायत हो गई, ब्लॉक लेवल पे ब्लॉक पंचायत हो गई और उसके बाद गांव के लेवल पे आपकी विलेज पंचायत हो गई। लेकिन जो बड़े शहर होते हैं वहां पर क्या होती है, नगर निगम होती है, म्युनिसिपालिटीज होती हैं। तो नगर निगम म्युनिसिपालिटीज की बातें चौहत्तरवें नंबर के मतलब सेवेंटी फोर नंबर के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में देखने को मिलेंगी। और ये बातें कहाँ है, आपके शेड्यूल नंबर ट्वेल्व में है। तो आपको अनुसूची नंबर ग्यारह और अनुसूची नंबर बारह मतलब शेड्यूल इलेवन और शेड्यूल नंबर ट्वेल्व को याद रखना है।
शेड्यूल 11 में पंचायतें हैं और शेड्यूल नंबर 12 में म्युनिसिपालिटीज़ हैं। तो हर साल हम 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस सेलिब्रेट करते हैं और सारी स्टैटिक बातें जो यहाँ से जुड़ी हो सकती हैं वो मैंने आपको डिस्कस कर दी। बातें क्लियर है? चलिए आइए अब हम अपनी शुरुआत करते हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के साथ। अगर आप लोगों ने कल का current affairs देखा होगा तो आज के एमसीक्यू सॉल्व करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रैक्टिस प्रश्न की। तो मैंने कल प्रश्न दिया था कि grey revolution is associated with the production of, grey revolution का संबंध किससे है? कोल प्रोडक्शन, डीजल, फर्टिलाइजर या सीमेंट? तो आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर आया है फर्टिलाइजर प्रोडक्शन। फर्टिलाइजर प्रोडक्शन से जो है वो हमारा ग्रे रिवॉल्यूशन संबंधित है। अब उन लोगों के नाम देख लेते हैं जिन लोगों ने सही आंसर दिए। हालांकि आज भी मैं पूरे नाम को शामिल नहीं कर पाई, जितना पॉसिबल हो पाया उन लोगों के नाम मैंने लिए हैं। तो देखिएगा ये कुछ नाम है: चंदन दत्ता, मलय तिवारी, मधुमय मंडल। तो मधुमय मंडल ने डिटेल में आंसर किया है कि ग्रे रिवॉल्यूशन जो है वो फर्टिलाइजर प्रोडक्शन से रिलेटेड है। इसकी शुरुआत 1960 और 1970 में हुई थी। 1960 और 1970 के दशक में ग्रे रिवॉल्यूशन की शुरुआत होती है, जिसके अंतर्गत देखिए ब्लैक रिवॉल्यूशन जो है वो पेट्रोलियम से है, ब्लू रिवॉल्यूशन का संबंध फिश से है, brown revolution leather, golden fibre revolution jute के प्रोडक्शन से है, गोल्डन रिवॉल्यूशन जो है वो हॉर्टिकल्चर से है, हनी और फ्रूट से है। ग्रीन रिवॉल्यूशन आप जानते ही हैं, स्वामीनाथन जी का नाम, एग्री प्रोडक्शन, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन से है। पिंक रिवॉल्यूशन जो है वो अनियन से है, रेड रिवॉल्यूशन मीट और टमाटर से है, सिल्वर एग प्रोडक्शन से है, व्हाइट रिवॉल्यूशन वर्गीस कुरियन का नाम भी आप जानते हैं, मिल्क प्रोडक्शन से है। येलो रिवॉल्यूशन जो है वो ऑयल सीड जो होती है जैसे कि सरसों, मस्टर्ड, उससे रिलेटेड है। राउंड रिवॉल्यूशन जो है वो पोटैटो मतलब आलू से संबंधित है। तो ये कुछ रिवॉल्यूशन है जो इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल मधुमय मंडल जी ने बिल्कुल डिटेल में आंसर किया है, तो आप इन सारी चीज़ों को भी याद रख लेंगे। आरोही साहा बिल्कुल सही आंसर है। रिंकी, शिवम तिवारी, कौटिलिका, अर्चना, मीनाक्षी, खूबसूरत चौहान, उर्मी, हरमीत कौर, लीना, दीप्ति, पूजा, इसके अलावा दीपेंद्र, आकांक्षा, दीपाली शर्मा, इसके अलावा इन्होंने भी सही आंसर किया और डिटेल में आंसर किया है। सगरितिका, स्वारी, क्या लिखा है, स्वागतिका, आनंद कुमार बिल्कुल सही आंसर है। आशीष, कपिल, बिट्टू, सुजीत, खुशी, प्रवीण, शालिनी, मनकीरत और राजा यादव, ये कुछ लोगों के नाम है जिन्होंने बिल्कुल सही आंसर दिया। ऐसा नहीं है कि और लोगों ने सही आंसर नहीं दिया, मैं सबके नाम शामिल नहीं कर सकती थी, इसलिए जितने नाम हो पाए मैंने उनको शामिल कर लिया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
चलिए, इसी तरीके का प्रैक्टिस क्वेश्चन जो है वो आज वीडियो के अंत में आपको मिलेगा, तो बिल्कुल वीडियो को अंत तक देखिएगा, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। जिनका आंसर सही होगा उनके नाम इसी तरीके से प्रेजेंटेशन में शामिल किए जाएंगे। अच्छा, क्लास स्टार्ट करने से पहले एक बार लिंक को शेयर कर देंगे और जो पहली बार चैनल पे आ रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन उनको मिलते रहेंगे। आइए देखेंगे पहला क्वेश्चन, फटाफट आंसर कीजिएगा, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, current affairs भी बहुत ज़्यादा है, तो जल्दी से आंसर कीजिएगा जिससे हम कम समय में ज़्यादा बातों को कवर कर सकें। तो देखिएगा पहला, PM Modi recently participated in the Leader Summit on the Climate. The two-day conference was hosted by the head of which country? आपको मैंने सिखाया था कल कि क्लाइमेट चेंज पर 2021 की कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें जो बाइडेन और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन भी शामिल हुए थे, चाइना के जो राष्ट्रपति हैं वो शी जिनपिंग भी शामिल हुए थे और भारत के प्रधानमंत्री पीएम नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए थे। 40 अलग-अलग कंट्री के लीडर यहाँ पर शामिल हुए थे। तो ये जो समिट है वो किस कंट्री के द्वारा होस्ट की गई? आंसर करेंगे। इंडिया के द्वारा होस्ट नहीं हुई है, इंडिया कह रहे हैं, यूएस कह रहे हैं, कुछ लोग इंडिया कह रहे हैं। ये बात सही है, इंडिया और यूएस का कुछ समिट हुआ है क्लाइमेट चेंज पे। अ, इंडिया ने बोला है कि हम 450 गीगावाट्स रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस कर लेंगे 2030 तक, ये भारत का टारगेट है। तो बिल्कुल ये समिट जो है वो यूनाइटेड स्टेट मतलब यूएसए के द्वारा जो है होस्ट किया गया। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेंगे। What is the rank of India in 2021 Global Energy Transition Index ETI? तो 2021 ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या रही है? 87, 52, 76 या 95? चलो आंसर करेंगे। कुलदीप दत्ता जी, बिल्कुल इंडिया ने भी पार्टिसिपेट लिया था, इसमें पार्टिसिपेशन किया था। हाँ, तो हम बात कर रहे हैं ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन के बारे में, तो इसमें भारत की रैंकिंग कितनी आई? तो बिल्कुल सही आंसर है 52 नहीं है बेटा, 87 is the right answer. Very good, 87 बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन ए। तो 87 जो है वो भारत की रैंक आई है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में, 87। अगला प्रश्न है, what happen the profession of the Farid, what was the profession of the Farid Sabri who has recently passed away? हाल ही में निधन हो गया है फरीद साबरी का, जि-, जिनका पेशा क्या था, क्या काम करते थे? बिल्कुल 87 आप सही कह रहे हैं निधि गुप्ता, जयप्रकाश जी, रश्मि जी, बिल्कुल स्वीडन ने टॉप किया है, अभी हम देखेंगे वो बात भी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा हर साल ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है, इसको भी याद रख लीजिएगा। सबसे लास्ट में जिम्बाब्वे आया है। चलो, तो ये जो फरीद साबरी हैं इनका संबंध क्या है? तो ये कव्वाली सिंगर हैं। क्या गाते थे? कव्वाली गाते थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। April 23 is dedicated to the celebrate which official language?
तो देखिएगा 23 अप्रैल को, मतलब कल के दिव, कल के दिन कौन सी ऑफिशियल लैंग्वेज को सेलिब्रेट किया गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा? इंग्लिश और फ्रेंच, इंग्लिश और स्पेनिश, रशियन और फ्रेंच या फिर स्पेनिश और चाइनीज? जी तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? इंग्लिश और स्पेनिश लैंग्वेज को यूनाइटेड नेशन के द्वारा 23 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया, इंग्लिश और स्पेनिश। तो ये ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट वीवीआईपी क्वेश्चन है क्योंकि ये जो व्यक्ति हैं इनको 2021 में पद्म विभूषण सम्मान भी दिया गया था, इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। Maulana Wahiduddin Khan passed away recently, was a noted, क्या करते थे ये? पॉलिटिशियन थे, क्रिकेट प्लेयर थे, इस्लामिक स्कॉलर थे या कव्वाली सिंगर थे? मौलाना वहीदुद्दीन खान। चलो ये वीवीआईपी क्वेश्चन है, मैंने आपको कहा है ये आपको एग्जाम में किसी ना किसी पेपर में सेट में जरूर मिलने वाला है। तो बिल्कुल ये कौन थे? एक इस्लामिक स्कॉलर थे, इस्लामिक स्कॉलर थे। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा option number C. Very good. Next question क्या है हमारे पास? Which country has top the 2021 global energy transition index? किस देश ने टॉप किया है? भारत की रैंकिंग तो आपने देख ली 87 है। टॉप किसने किया है? सिंगापुर, नॉर्वे, जर्मनी और स्वीडन। तो बिल्कुल आप लोगों की तरफ से पहले ही सही आंसर आ चुका था कि स्वीडन जो है उसने ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में टॉप किया है। तो Sweden is the right answer. अगला प्रश्न क्या है हमारे पास? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Washington Sundar and the Devdutt Padikkal has been roped in a brand ambassador by which global sportwear brand in a long-term endorsement deal? तो इन दोनों को, सुंदर और पैडिकल को किस कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? प्यूमा, नाइकी, एडिडास या फिर रीबॉक? चलो आंसर करोगे इस प्रश्न का। तो बिल्कुल सही आंसर है Puma. Very good Rahul Kumar ji, Rashi, Ranjeet, Neelu, Archana, बिल्कुल सही आंसर है Puma is the right answer. Next question देख लेते हैं। Arjun Kalyan has recently become the sixty eighth chess grand master of India. He is belong to which city? तो अर्जुन कल्याण जो है वो सिक्सटी एट नंबर के ग्रैंड चेस्ट मास्टर, चेस मास्टर बन गए हैं। आपको बताना है कि अर्जुन कल्याण जो है उनका संबंध किस सिटी से है? विशाखापत्तनम, चेन्नई, गुवाहाटी या फिर पुणे। अगर मैं आपको बता दूं तो पहले भारत के जो ग्रैंड मास्टर थे वो विश्वनाथन आनंद थे। ठीक है, तो अर्जुन कल्याण बताइए किस सिटी से रिलेटेड है। चलो तो बिल्कुल सही आंसर आ चुका है। बेसिकली तमिलनाडु से है, मतलब चेन्नई से बिलोंग करते हैं। Very good, option number B बिल्कुल सही हो जाएगा, चेन्नई तमिलनाडु। ठीक है, अभिषेक, मधुमय मंडल बिल्कुल सही आंसर है। रमेश, दीपाली, केशव। अगला प्रश्न देख लेंगे हम यहाँ पर। The global energy transition index is release every year by which organisation? तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स को हर साल किस संगठन के द्वारा प्रकाशित किया जाता है? Option are World Economic Forum, International Monetary Fund, World Bank, United Nation Development Programme UNDP. तो किसके द्वारा ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स हर साल पब्लिश होता है?
तो मुझे लगता है अब आपको इसका आंसर तो पता चल ही गया है, मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया था। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल Rahul Kumar, world economic forum. ठीक है, अब थोड़ा सा न्यूज़ को देख ही लेते हैं। इंडिया ने इंडिया ने की जो रैंक है वो 87 नंबर की है world energy transition, global energy transition index 2021 में। ये जो इंडेक्स है हर साल पब्लिश किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। यहाँ पर टोटल एक सौ पंद्रह, वन वन फाइव कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। 115 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें स्वीडन जो है उसने टॉप किया है, नॉर्वे सेकंड नंबर पे आया है और डेनमार्क थर्ड नंबर पे है। ठीक है, भारत की रैंकिंग आपने देख ली है 87 नंबर पे है और जिम्बाब्वे जो है वो लास्ट रैंक है इस इंडेक्स में। तो जिम्बाब्वे की रैंकिंग क्या है, लास्ट नंबर पे है। तो आप इस स्लाइड को याद रख लोगे तो ये सारे एमसीक्यू की आपको यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। चलो अगला देख लेते हैं हम न्यूज़। ये हमने कल डिस्कस किया था, Miguel Diaz Canel to be appointed a new president of which country. तो मिगुएल डियाज कैनल को किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? क्यूबा, वियतनाम, केन्या या सेशल्स? चलो आंसर कर देंगे। बिल्कुल निधि गुप्ता जी, 115 कंट्रीज में इंडिया का जो रैंकिंग है वो 87 नंबर का है। वेरी गुड। चलो सही आंसर क्या हो जाएगा? क्यूबा। क्यूबा को हम चीनी का कटोरा भी कहते हैं, तो Cuba is the right answer. तो ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Recently which first unit of the indigenous build M L H M K third aircraft was commissioned into the Indian Navy in the presence of the Rajmantri Shripad Naik and the Vice Admiral R. Hari Kumar. हाल ही में स्वदेश निर्मित A L H M K three विमान की पहली इकाई को भारतीय सेना में शामिल किया गया है, राज्य मंत्री श्रीपाद नायक और वाइस एडमिरल आर हरि कुमार की उपस्थिति में। उसका नाम क्या है? I N A S three sixty seven, I N A S three twenty four, three forty five या थ्री टू थ्री? चलो आंसर करेंगे। आदर्श जी, किसी को मोटिवेट करने की जरूरत नहीं होती, हमें सेल्फ मोटिवेट होना चाहिए कि हमको तो ये करना ही है, ये एग्जाम हम क्वालिफाई करेंगे अपने लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, तो हम खुद सेल्फ मोटिवेटेड होते, किसी के मोटिवेट करने से कुछ नहीं होता है, हमको सेल्फ मोटिवेट होना पड़ता है पढ़ाई करने के लिए। सुबह उठना भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है। ये जो लोग अभी सुबह उठ के क्लास अटेंड कर रहे हैं वो, वो ही मतलब आप एक स्टेप ऑलरेडी आगे जा चुके हो, आप ऑलरेडी एग्जाम के बहुत करीब हो, तभी तो आप सुबह उठ के current affairs की क्लासेस देख रहे हो। तो जो लोग सो रहे हैं वो आपसे ऑलरेडी एक स्टेप जो है वो पीछे हैं। ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पे अच्छा, बफरिंग हो रही है, मैं कैमरा ऑफ कर देती हूँ, शायद इसके बाद थोड़ा ठीक आए। हाँ, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अच्छा, इसको कमीशन कहाँ किया गया है? तो गोवा में किया गया है। इसको कमीशन कहाँ किया गया है? आईएनएस हंसा के द्वारा गोवा में इसको कमीशन किया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न हमारे पास, recently, recently Dilhara Lokuhettige was banned from cricket, he belongs to which nation? तो इन क्रिकेटर को हाल ही में जो है वो बैन कर दिया गया है एंटी करप्शन, अ, या एंटी डोपिंग एजेंसी के द्वारा। आपको बताना है कि ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, इंग्लैंड, जिम्बाब्वे, इंडिया या फिर श्रीलंका। <laughs> ठीक है अभिषेक जी। <laughs> गुड मॉर्निंग राजकुमारी। तो सही आंसर आ चुका है राहुल कुमार का। रमेश, मधुमय मंडल बिल्कुल सही कह रहे हैं, श्रीलंका। तो ये जो क्रिकेटर हैं इनको बैन कर दिया गया है और ये श्रीलंका से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which senior Congress leader and the former Delhi minister passed away due to the COVID nineteen. हाल ही में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और दिल्ली के पूर्व मंत्री कोविड नाइन्टीन के कारण इनका निधन हो गया है। उनका नाम क्या है? मणिरत्नम शर्मा, आर मान-, माधवन, एस वाइसरी या फिर ए के वालिया। इस प्रश्न को मैंने कल डिस्कस किया था, अगर कल का current affairs आपने देखा होगा तो तुरंत आंसर कर देंगे। और मैंने कहा था कि ये कांग्रेस के व्यक्ति थे, फिर आप भी इन्होंने ज्वाइन किया था, शीला दीक्षित के समय ये मिनिस्टर भी रहे थे। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ए के वालिया साहब। तो बिल्कुल केशव जी का आंसर सही आया है। सुष्मिता बिल्कुल सही आंसर कह रही हैं आप, option number D A K Walia. Next question है, recently poet Shankha Ghosh passed away, he was poet of which language? तो हाल ही में शंख घोष जो कि एक पोएट हैं, उनका निधन हो गया। इक्कीस भाषाओं में कविता लिखा करते थे, बंगाली, मराठी, तमिल या फिर हिंदी। कवि शंख घोष, शंकर घोष या शंख घोष। तो बिल्कुल मैंने आपको सिखाया है कि हालाँकि नाम से भी थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा है उनके कि ये बंगाली भाषा के एक कवि थे। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बंगाली भाषा। संगीता साहब बिल्कुल सही कह रही हैं। केशव झा, राहुल बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, who has been chosen as the external auditor by the prestigious inter government organisation OPCW? तो ओपीसीडब्ल्यू के द्वा-, के लिए किसे एक ऑडिटर नियुक्त किया गया है? जी सी मुर्मू, एस बोबड़े, तुषार कुमार या अनीस सेन। इसको लिख लेंगे वीवीआईपी क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट है, अपकमिंग एग्जाम में इसके आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। देखो current affairs तो कई सारे प्रकार के होते हैं, लेकिन क्या आ सकता है एग्जाम में और ये बातें आपको कैसे पता चलेंगी जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को उठाएँगे या अभी आपने रिसेंटली कोई एग्जाम दिया होगा तो आपको पता चलेगा किस प्रकार का पैटर्न चलता है current affairs के लिए। ऐसा नहीं कि सारे current affairs अपन को रट लेने हैं, इतनी सारी चीजें याद करना पॉसिबल नहीं है। तो देखो एक्सटर्नल, अ, जो हमारी Prestigious international inter governmental organisation है ओपीसीडब्ल्यू, इसके लिए ऑडिटर चुना गया है बिल्कुल जीसी मुर्मू। अच्छा, जीसी मुर्मू क्या है? तो ये भारत के कैग हैं, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जो कि आर्टिकल 148 में डिफाइन है भारतीय संविधान के, जिनको अपॉइंटमेंट करने का काम भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, वही है जीसी मुर्मू, और इनको ओपीसीडब्ल्यू का ऑडिटर अपॉइंट किया गया है। तो आइए थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो हमारे जो कैग है गिरीश चंद्र मुर्मू, इनको external auditor for Hague, Hague आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी हैग में है, तो इसके लिए अपॉइंट किया गया है ओपीसीडब्ल्यू, मतलब प्रोविजन ऑफ केमिकल वेपन के लिए तीन अपकमिंग तीन सालों के लिए इनको ऑडिटर अपॉइंट किया गया है। अगर मैं ओपीसीडब्ल्यू की बात करूं तो ओपीसीडब्ल्यू एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिस जो कि स्थापना किया गया था 29 अप्रैल को 1997 में। इसके टोटल मेंबर्स कितने हैं? 193 कंट्री मेंबर्स हैं। ठीक है, इसका हेड ऑफिस आपको हैग नीदरलैंड में मिलेगा और हैग में आपको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का भी हेड ऑफिस देखने को मिलेगा। इसके वर्तमान में जनरल डायरेक्टर कौन है? तो आप देख सकते हैं मिस्टर फर्नांडो इसके डायरेक्टर जनरल हैं। ममित प्रसाद जी, ओपीसीडब्ल्यू का हेडक्वार्टर आप देख सकते हैं हैग नीदरलैंड में, बिल्कुल तीन सालों के लिए गिरीश चंद्र मुर्मू को अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently First Rand become second global bank to exit India operation, it is based on which country? तो देखिएगा हमारे देश में कुछ फॉरेन बैंक्स है। फॉरेन बैंक्स वो होते हैं जिनका हेड ऑफिस तो किसी और दूसरी कंट्री में होता है लेकिन जिनकी ब्रांचेस भारत में हैं, उन्हें फॉरेन बैंक कहते हैं। तो पहला हमारा फॉरेन बैंक था सिटी बैंक, जिसने भारत से एग्जिट कर लिया है। अब सेकेंड नंबर पे आपका कौन बैंक बन गया है? फर्स्ट रैंड बैंक। आपको बताना है इस बैंक का संचालन कहाँ से होता है, साउथ अफ्रीका, बेल्जियम, फ्रांस या फिर वियतनाम। तो बिल्कुल रिंकी का आंसर आ चुका है, तो बिल्कुल सही आंसर है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम यहाँ पर। Recently, recently Rigzian Semphil resign a director of which bank? किस बैंक के डायरेक्टर के रूप में ये काम करते थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। Bank of Maharashtra, bank of Baroda, Nainital bank या जे एंड के बैंक। एक बार लिंक को शेयर भी कर देंगे और जो पहली बार आ रहा है चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। अगर आपने पहले क्या current affairs नहीं देखा है तो आप पूजा Mahendras सर्च करोगे Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, तो आपको प्रीवियस सारे current affairs मिल जाएंगे। और पीडीएफ के लिए सर ने लिंक आपको सेंड की थी, आप उस लिंक पे क्लिक करके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जे एंड के बैंक। बेटा कुलदीप, हम जो current affairs हो गए उनको डीपली एक्सप्लेन करेंगे, ये तो केवल एमसीक्यू है। तो जम्मू एंड कश्मीर बैंक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, India has been elected to how many key bodies to the, of the United Nation Economic and Social Council. इसको भी हमने कल डिस्कस किया था कि भारत को हाल ही में कितनी बॉडी के रू-, कितनी बॉडी में शामिल किया गया है यूनाइटेड नेशन के, पाँच, चार, तीन या दो। ये कल का current affairs है।
ओके साहू जी, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा तीन बॉडीज। तो तीन बॉडीज में शामिल किया गया है यूनाइटेड नेशन की भारत को, तो सही आंसर हो जाएगा option number C. Very good, option number C बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पे, who is the first Indian American associated attorney general of the United State. इसको भी लिख लेंगे वीवीआईपी क्वेश्चन। तो देखिए अटर्नी जनरल कौन बना है भारत का पहला भारतीय जो कि अमेरिका का अटर्नी जनरल बना हुआ है। अटर्नी जनरल आपको मैंने कल एक्सप्लेन किया था कहाँ पर है, तो आर्टिकल नंबर 76 में अटर्नी जनरल मिल जाएंगे। तो कौन है, आंसर करेंगे, फटाफट आंसर करेंगे। तो बिल्कुल सही आंसर आ चुका है हमारे पास, वनीता गुप्ता। वेरी गुड, वनीता गुप्ता, मैंने इनको कल एक्सप्लेन भी किया था, Vanita Gupta, option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आइए अब अपन कुछ लोग जो हैं वो कोविड नाइन्टीन के कारण जिनका देहांत हो गया है, निधन हो गया है, उनको हम श्रद्धांजलि देते हैं। तो आइए समझते हैं किन किन लोगों का निधन हो गया, इंपॉर्टेंट व्यक्ति कौन कौन से हैं। तो पहले देखेंगे आप, ये सारी बातें आपको इंडियन एक्सप्रेस में मिल जाएंगी। देखिएगा, बहुत ही प्रसिद्ध आर्टिस्ट और former principal of the government college of the fine art Chennai, इसके प्रोफेसर थे अल्फोंसो अरुल डॉज, पास्ड अवे। तो अल्फांसो अरुल डॉस कौन थे? तो फार्मर प्रिंसिपल थे government college of fine art के और एक आर्टिस्ट हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इनका नाम याद रख लीजिएगा। केवल इतना ही याद रखना है कि इनका नाम क्या है और ये किस फील्ड से रिलेटेड है। इसके अलावा एक्स्ट्रा कोई पॉइंट आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है अमित मिस्त्री। इनको आप लोगों ने कई सारे मूवीज में देखा होगा, ये भी एक आर्टिस्ट है, एक एक्टर है। बेंडिश बेंड, जो बंदिश बैंडिश आपका जो सीरीज था उसमें भी इन्होंने आर्टिस्ट के रूप में काम किया है। तो इनका भी निधन हो गया है, कार्डियक अरेस्ट है, तो इनका नाम भी याद रख सकते हैं। साथ ही साथ इन्होंने कई सारी मूवीज में और टीवी शोज में काम किया है, जैसे कि हिंदी फिल्म में क्या कहना, एक चालीस की लास्ट लोकल, और इस, ये जो कुछ हमारी the Chor in the city, a gentleman, इस तरीके से कुछ मूवीज में इन्होंने काम किया है। तो और साथ ही साथ एक टीवी सीरियल भी ये करते थे, ये दुनिया है रंगीन। तो इस तरीके से टीवी एक्टर भी थे, मूवी एक्टर भी थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है, तो इनका नाम भी याद रख लेंगे। नेक्स्ट है actor and director Lalit Bahl dies due to the COVID nineteen complications. तो देखिएगा पेंडेमिक चल रहा है कोविड नाइन्टीन और आज चौबीस अप्रैल से चौबीस अप्रैल से रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो रहे हैं कि एक मई से एटीन प्लस वालों को भी वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो बिल्कुल जो भी एटीन प्लस है जरूर रजिस्टर कीजिए और वैक्सीनेशन लीजिए। तो एक्टर और डायरेक्टर थे ललित बहल, जिनका निधन हो गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। इन्होंने भी कई सारी मूवीज बनाई है, जैसे कि कंगना रनावत की मूवी है जजमेंटल है क्या, ये भी इनके द्वारा बनाई गई है। ठीक है, इसके अलावा मुक्ति भवन, तितली, अमेजॉन प्राइम के कई सारे वीडियोस इन्हों के द्वारा बनाए गए हैं। तो ललित बहाल ये एक्टर और डायरेक्टर था जिनका निधन हो गया है। नेक्स्ट है म्यूजिक कंपोजर श्रवण राठौर। तो श्रवण राठौर एक म्यूजिक कंपोजर है जिन्होंने कई सारे मूवीज में गाना गाया है, कंपोज किया है। इनका भी कोविड नाइन्टीन की कॉम्प्लिकेशन के कारण निधन हो गया है, तो इनका नाम भी याद रख लेंगे हम, क्योंकि निधि गुप्ता जी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो बिल्कुल इन्होंने कैसी मूवीज का में कंपोज किया है? साजन, दिल है कि मानता नहीं, सड़क, फूल और कांटे, दीवाना, हम है राही प्यार के, दिल वाले, राजा हिंदुस्तानी। आप देख रहे हैं कितनी बड़ी बड़ी मूवीज में इन्होंने म्यूजिक को कंपोज किया है। मतलब एक बहुत बड़े म्यूजिक कंपोजर थे ये श्रवण राठौर, जिनका निधन हो गया है, ठीक है। अगले हैं सुहास कुलकर्णी। तो सुहास कुलकर्णी जो कि India's former international table tennis player थे, इनका भी निधन हो गया है at the age of 68 only. तो टेबल टेनिस प्लेयर थे कौन? सुहास कुलकर्णी, इनका भी निधन हो गया है, ठीक है ना। महाराष्ट्र से रिलेटेड थे ये। साथ ही साथ इन्होंने कई सारी नेशनल और इंटरनेशनल चैंपियनशिप भी टेबल टेनिस में जीती हैं। He won the national master table tennis championship 2019 held in Indore. इसको भी इनके द्वारा जीता गया। तो सुहास कुलकर्णी का संबंध किससे है? तो टीटी से है। टीटी का मतलब यहाँ पर टेबल टेनिस है, ठीक है। हाँ सुशील जी, बस नाम और नाम और किस फील्ड से रिलेटेड है बस इतना ही याद रखना है। देखिए सुशील जी, बिल्कुल ये सेशन खत्म हो गया ट्राइब्यूट्स का, जो श्रद्धांजलि वाला है वो खत्म हो गया। अब हम अपने current affairs को वापस से पढ़ना शुरू करते हैं। तो पहला current affairs सुनिएगा, अब इसको हम डिटेल से पढ़ना शुरू करेंगे। सुनिए, सबसे पहले Mukesh Ambani buys Britain Country Club for 592 crore. तो मुकेश अंबानी ने हाल ही में ब्रिटेन कंट्री क्लब को खरीद लिया है। अभी ब्रिटेन कंट्री क्लब जो है यूनाइटेड किंगडम की पहचान है। यहाँ पर जेम्स बॉन्ड की कई सारी मूवीज जो है ना वहाँ शूट की गई हैं। तो ये कंट्री क्लब बहुत ज़्यादा फेमस है, इसे खरीद लिया है मुकेश अंबानी ने 592 करोड़ रुपीस में। तो जेम्स बॉन्ड की मूवीज गोल्ड फिंगर हो गई, टुमारो नेवर डाई, इस तरीके की मूवीज को यहाँ पर शूट किया गया है इसके स्टोक पार्क में। अब यहाँ का जो स्टोक पार्क है वो जो है वो काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे 27 आपको गोल्फ कोर्ट देखने को मिलेंगे, कई सारे टेनिस पोर्ट्स हैं, बहुत बड़ा यहाँ पे गार्डन है, कई सारे काफ़ी बड़ी यहाँ पे स्टोरी और बिल्डिंग है। तो इसको खरीद लिया है मुकेश अंबानी ने 592 करोड़ रुपीस में। मुकेश अंबानी जो है ये रिलायंस ग्रुप के हेड हैं, ठीक है। बिल्कुल Abhishek ji, Britain country club को अंबानी ने परचेस कर लिया है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। Over the past year Reliance has announce 3.3 billion in the acquisition worth the 1400, 14% in retail, 18%, 80% in technology, media and telecom sector and 6% in energy. तो चार, पिछले चार सालों में रिलायंस ग्रुप के द्वारा हर एक सेक्टर में कई सारा इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है Virat Kohli become the first batsman to score 6000 IPL run. अभी आईपीएल चल रहा है, आपको पता है आईपीएल का जो फाइनल है वो मोटेरा स्टेडियम या सरदार पटेल स्टेडियम या फिर आप कह सकते हैं नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा। तो विराट कोहली जो है वो पहले बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने 6000 रन बनाए हैं आईपीएल में।
सिक्स थाउज़ेंड रन बनाए हैं आईपीएल में। तो ऐसा प्रश्न बन जाता है एग्ज़ाम में। हितेश यादव जी, बस इसमें याद करने वाला ये था कि मुकेश अंबानी जी ने ब्रिटिश कंट्री क्लब को खरीद लिया है। ठीक है? अब विराट कोहली, इसमें याद करने वाला क्या है कि विराट कोहली पहले बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने 6000 रन आईपीएल में बनाए हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है कि विराट कोहली किस आईपीएल के किस टीम से रिलेटेड है तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के कैप्टन है विराट कोहली। साथ ही साथ इन्होंने सबसे ज़्यादा 196 मैचेस को भी खेलने का रिकॉर्ड बनाया है। अब इसी लिस्ट में अगले आएँगे सुरेश रैना, चेन्नई से जिनका अभी स्कोर चल रहा है five four four eight run का। हो सकता है कुछ दिनों में इनका स्कोर भी सिक्स थाउज़ेंड रन का क्रॉस हो जाए। तो अभी फ़िलहाल में याद रखना है कि आरसीबी के कैप्टन है विराट कोहली, जिन्होंने आईपीएल में छह हज़ार रन बनाए हैं। साथ ही साथ 196 मैचेस खेलने का भी माइल स्टोन अचीव किया है। सेकंड अगला न्यूज़ है, NASA Perseverance Mars rover extract first oxygen from the red planet. आप सभी जानते हैं कि मासा, नासा ने अपना परसिवरेंस रोवर लॉन्च किया था, मार्स पे मंगल मिशन गया था, ठीक है। मंगल को हम रेड प्लेनेट भी कहते हैं, लाल ग्रह भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आयरन ऑक्साइड का कंटेंट आपको देखने को ज्यादा मिलता है, ठीक है। आयरन ऑक्साइड का कंटेंट आपको ज्यादा देखने को मिलता है। अगर मंगल ग्रह की बात करते हैं तो मंगल ग्रह के अपने केवल और केवल दो सैटेलाइट है, डीमोस और फेबोस। ये प्रश्न आया था आरआरबी एनटीपीसी में कि मंगल ग्रह का सैटेलाइट कौन सा है, तो डीमोस और फेबोस जो है वो मंगल ग्रह के सैटेलाइट है। और जो डीमोस, डोमिनोज से मैंने याद रखा था डीमोस, तो डीमोस जो है वो पूरे सोलर सिस्टम का सबसे छोटा सैटेलाइट भी है। तो नासा ने अपना एक परसिवरेंस रोवर भेजा था जिसके अंतर्गत एक हेलीकॉप्टर भी था और उस हेलीकॉप्टर का नाम क्या था, इंजीन्यूटी था। तो इसमें मार्स पे जाकर इन्होंने पहली बार ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट किया है, जिसका मिशन का नाम है Mars oxygen in situ resource utilisation experience MOXIE. ऐसा बोला जा रहा है कि मार्स पे 96% क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, और इसी 96 कार्बन डाइऑक्साइड से हम ऑक्सीजन गैस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा नासा ने स्टेटमेंट दिया है। अगर नासा की बात करें तो नासा के एक्टिंग, एक्टिंग जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो स्टीव जुजार्ची के पास है। हेडक्वार्टर नासा का वॉशिंगटन डीसी में है और इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1958 में हुई थी। हाँ अभिषेक जी, अभी इसलिए तो रेलवे ने इंडियन एक्सप्रेस, ऑक्सीजन एक्सप्रेस अभिषेक जी चला दी है। अगला है Arvind Kejriwal will represent India at the world city culture forum 2021। तो केजरीवाल जो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में काम कर रहे हैं, दिल्ली की विधानसभा की जो है वो 70 सीट है, इस बात को भी याद रखना है। अरविंद केजरीवाल का संबंध आप पार्टी से है। तो अरविंद केजरीवाल जो कि चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के, वो इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम 2021 में, जिसके अंतर्गत 40 वर्ल्ड की सिटीज को इंक्लूड किया गया है। लंदन, टोक्यो, न्यूयॉर्क जैसी बड़ी-बड़ी सिटी यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाली हैं। अच्छा, ये जो वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम 2021 है कहाँ पर होगा? तो लंदन में होगा। लंदन में ये समिट होगा जिसमें भारत की तरफ से रिप्रेजेंट करेंगे अरविंद, अरविंद केजरीवाल। अच्छा, वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम की जो थीम रहेगी वो रहेगी the culture, the future of culture, the future of culture इसकी थीम रहेगी। चलिए अगली बात कर लेते हैं Satyam ji, good morning. Next है हमारा Oxford malaria vaccine become the first to reach W H O efficiency goal. तो देखिएगा कोई भी वैक्सीन बनती है तो सबसे पहले उसका ट्रायल होता है, उसके बाद डब्ल्यू एच ओ के द्वारा उसको अप्रूव किया जाता है और फिर भी उसके बाद ही लोगों को उपलब्ध कराया जाता है। तो ऑक्सफोर्ड की जो मलेरिया वैक्सीन है वो अप्रूव कर दी गई है। जो भी डब्ल्यू एच ओ के मानक थे, जो भी उनके, अ, प्रोटोकॉल्स थे, जो भी उनका सेट था, उसमें क्वालिफाई कर गया है ऑक्सफोर्ड का मलेरिया वैक्सीन। तो डब्ल्यू एच ओ कह रहा है कि 75% वो इफिशियंट है। ऐसी रिपोर्ट पब्लिश की गई है लांसेट जनरल में। अच्छा, ये जो हमने कहा कि अब ऑक्सफोर्ड ने मलेरिया का वैक्सीन बनाया क्योंकि अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है वहाँ पे मलेरिया के केसेस बहुत ज़्यादा देखे गए, लगभग हर साल कई लाखों की संख्या में मलेरिया से लोग वहाँ पर बन-, मर जाते हैं। इसलिए जो ट्रायल है वो भी अफ्रीका में कहा किया गया। कहाँ पे किया गया आप अफ्रीका के मैप में देख सकते हैं, बुर्किना फासो। तो बुर्किना फासो जो है अफ्रीका का एक देश है, यहाँ पर ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन को ट्रायल किया गया था लगभग फोर फिफ्टी चिल्ड्रंस के बीच में, और उसके बाद इसको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है। तो ऑक्सफोर्ड के द्वारा पहली मलेरिया की वैक्सीन को अप्रूव किया गया, इस बात को याद करना है। नेक्स्ट है, इस न्यूज़ को इंपॉर्टेंट लिख लेंगे। RBI approve appointment of Atanu Chakraborty as a part time chairman of HDFC bank. तो एच डी एफ सी बैंक के नए appoint-, chairman, part time chairman appoint किए गए हैं अतानु चक्रवर्ती। ये किसके द्वारा अपॉइंट किया गया है? RBI, reserve bank of India के द्वारा अपॉइंट किए गए हैं। तो आने वाले 3 सालों तक जो है लगभग वो पार्ट टाइम रूप में अतानु चक्रवर्ती जो है वो H D F C bank के चेयरपर्सन के रूप में काम करेंगे। अच्छा, अतानु चक्रवर्ती अपॉइंट होने के बाद H D F C bank ऐसा सेकेंड बैंक बन गया है जिसके, जिसमें कोई ब्यूरोक्रेट चेयरपर्सन है, क्योंकि अतानु चक्रवर्ती इसके पहले इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी भी हुआ करते थे, साथ ही साथ डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर में भी काम किया करते थे, और ये दोनों के दोनों डिपार्टमेंट जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करते हैं। तो ये भारत के ब्यूरोक्रेट्स हैं। तो ऐसे किसी भी बैंक का चेयरपर्सन अपॉइंट होने वाले सेकेंड नंबर के ब्यूरोक्रेट हैं। इसके पहले आईसीआईसीआई बैंक के जो चेयरपर्सन थे फॉर्मर, वो petroleum secretary and additional secretary के रूप में काम करते थे। ये भी आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, जिसका नाम था जीसी चतुर्वेदी। तो जीती, जीसी चतुर्वेदी हो गए और इसके अलावा अतानु चक्रवर्ती हो गए। तो ये दोनों भारत के ब्यूरोक्रेट्स हैं और जो कि किसी न किसी बैंक के चेयरपर्सन के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। तो अतानु चक्रवर्ती को अपॉइंट किया है एचडीएफसी बैंक के रूप में और जीसी चतुर्वेदी को अपॉइंट किया गया था आईसीआईसीआई बैंक के फॉर्म में। अच्छा, एचडीएफसी बैंक जो है वो भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर बैंक है असेट के मामले में। असेट के केस में सबसे बड़ा जो हमारा प्राइवेट सेक्टर बैंक है वो एचडीएफसी बैंक है। आइए एचडीएफसी बैंक के बारे में बात कर लेते हैं। तो एचडीएफसी बैंक का फुल फॉर्म क्या है? तो ये है housing for development finance corporation. इसका हेड ऑफिस कहाँ है? मुंबई में मिल जाएगा और इसके जो वर्तमान में सीईओ हैं वो शशिधर जगदीशन है। और HDFC bank is the India's largest private sector bank by the asset. तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है। 1994 में मुंबई में बिल्कुल इसकी स्थापना हुई थी। Rashmi ji, we understand your world HDFC bank की टैगलाइन है। इतनी चीजें आपको याद रखनी है। निधि गुप्ता कह रही हैं कि आईसीआईसीआई बैंक की टैगलाइन है हम है ख्याल आपका, बिल्कुल सही बात है। तो एक बार हम है ख्याल आपका, आप भी हमारा ख्याल रखें और लिंक को शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ। नेक्स्ट देखिएगा, Indian women create history at AIBA youth world boxing championship. तो देखिएगा अभी हाल ही में संपन्न हुई है AIBA youth world boxing championship, जिसमें भारत के, भारत ने सेवन गोल्ड मेडल हासिल किए हैं और भारत की जो महिलाएं हैं इन्होंने वर्ल्ड का रिकॉर्ड बना लिया है, हिस्ट्री बना ली है। तो ऑल वीमेन जो फाइनलिस्ट में पहुंची हैं वो उनके नाम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये जो AIBA youth world boxing championship हुई थी, कहाँ पर हुई थी? पोलैंड में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? पोलैंड में हुई थी। अच्छा, फाइनलिस्ट कौन कौन सी? तो गीतिका का नाम याद रख लीजिएगा, चानू का नाम याद रखेंगे, पूनम, विनका और अरुंधति चौधरी। ये वो महिलाएं हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो भारत को सेवन गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। इसके पहले भारत ने पांच गोल्ड मेडल हासिल किए थे 2017 में, जब यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप गुवाहाटी में आयोजित की गई थी। तो ये भारत ने हिस्ट्री बना ली है, रशिया को पीछे करते हुए भारत आगे निकल गया है सेवन गोल्ड मेडल के साथ। अगर मैं AIBA के बारे में बात करूं, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, इसका हेड ऑफिस आपको लुसाने स्विट्जरलैंड में मिलेगा। इसके प्रेसिडेंट जो है वो उमर क्रेमलियोव हैं और इसकी फाउंडेशन कब हुई थी? 1946, मतलब 1946 में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। बिल्कुल मैरी कॉम इसकी प्रेसिडेंट, मतलब मैरी कॉम इसमें चुनी गई थी, लेकिन ये यूथ वाला है। चलिए अगली बात हम कर लेते हैं यहाँ पे। इस न्यूज़ को भी इंपॉर्टेंट ले लेंगे क्योंकि हाल ही में आरबीआई के द्वारा संबंध फाइनसर्व बैंक का लाइसेंस जो है वो रद्द कर दिया गया है। तो RBI, reserve bank of India के द्वारा कहा गया है कि इस बैंक ने कुछ फ्रॉड किया है और इनका जो रिजर्व होना चाहिए, रिजर्व जो है वो एक्चुअल अमाउंट से थोड़ा सा कम है। तो धोखाधड़ी के मामले में आरबीआई के द्वारा संबंध फाइनसर्व बैंक को क्या कर दिया गया है, इसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया गया है। तो इस बात को आपको याद रखना है। अगर हम इस संबंध फाइनसर्व बैंक के बारे में बात कर लेते हैं तो इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो कंबंध दीपक किंदो हैं, संबंध दीपक किंदो हैं। और इनका स्टेटमेंट आया है, मतलब कि इनके द्वारा कोई फ्रॉड नहीं किया गया है, लेकिन अप्रूव हो चुका है। अभी जो टीम काम कर रही है उन्होंने कहा है कि इनके 15% जो इनका टोटल असेट है उतना हमारा एनबीएफसी होना चाहिए, नहीं है, एनबीएफसी कम है, फ्रॉड का केस आया है, इसलिए इस बैंक का लाइसेंस जो है वो रद्द कर दिया गया है। अगर मैं संबंध फाइनसर्व, अ, प्राइवेट लिमिटेड फाउंडेशन, अ, स्थापना की बात करूँ तो उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी और उड़ीसा में इसका हेड ऑफिस देखने को मिलेगा। उड़ीसा में इसका हेड ऑफिस देखने को मिलेगा, बिल्कुल। अगला है defence minister to airlift 23 oxygen generation plant from the Germany. तो आपको इस न्यूज़ में इतना याद रखना है कि भारत में ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो रही है, ऑक्सीजन की कमी आ रही है, इसलिए हमने जर्मनी से 23 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट को लिफ्ट किया है। हमारे ऐसे डिफेंस मिनिस्ट्री ने हमको सूचना दी कल के दिन। ये जो हमारे प्लांट्स हैं इनकी कैपेसिटी 40 लीटर है ऑक्सीजन पर मिनट और twenty five hundred, twenty four hundred litre per hour जो है वो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करने में सक्षम है। तो जर्मनी से हमने इनको एयरलिफ्ट किया है 23 ऑक्सीजन प्लांट्स को। और ये प्लांट कहाँ पर डिप्लॉय किए जाएंगे, तो ये प्लांट रखे जाएंगे ए एफ एम एस मतलब आर्म फोर्स मेडिकल सर्विसेज में दिए जाएंगे और जो भी कोविड मरीज हैं उनको मदद करने में हेल्पफुल रहेंगे ये। अच्छा, जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की कैपिटल आप देख सकते हैं बर्लिन है और जर्मनी के बगल में ही आपको पोलैंड मिलेगा। तो जर्मनी और पोलैंड के बीच में ये जो बाउंड्री है इसको हिंडनबर्ग बाउंड्री के नाम से जाना जाता है। तो हिंडनबर्ग रेखा जो है वो जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। इसके अलावा जर्मनी के इस तरफ अगर आप आओगे तो यहाँ पर आपको फ्रांस मिलेगा। तो जर्मनी और फ्रांस के बीच में आपको, अ, वॉशियस माउंटेन और ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन मिलेंगे, साथ ही साथ राइन नदी यहाँ पर बहती है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। आइए अगला न्यूज़ क्या है हमारे पास, चलिए संबंध खराब कर लिए दीपाली जी, कोई दिक्कत नहीं। अगली बात हम कर लेते हैं द इम्पैक्ट रैंकिंग 2021 अमृता विश्वविद्या, Vidyapeetham only India university world top 100 for the sustainability. तो हाल ही के, हाल ही में टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा इम्पैक्ट रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ की जारी की गई है, जिसमें टॉप 100 में हमारे भारत की जो यूनिवर्सिटी शामिल हुई है उसका नाम है अमृता विश्वविद्यापीठम। ठीक है, तो अमृता विश्वविद्यापीठम तमिलनाडु की एक एकमात्र ऐसी इंडियन यूनिवर्सिटी है जिसको टॉप 100 में जगह मिली है। इसकी रैंकिंग कितनी आई है टॉप 100 में? तो टॉप 100 में इसकी रैंकिंग आई है 81। ये थर्ड एडिशन था टाइम्स हायर एजुकेशन का इम्पैक्ट रैंकिंग। तो इम्पैक्ट रैंकिंग किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? तो टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा ये पब्लिश की जाती है। इसके अलावा क्या और दूसरी यूनिवर्सिटी है जिनको जगह मिली है? तो आपका आंसर होगा हाँ, हमारे भारत की कुछ और यूनिवर्सिटी हैं, दो और यूनिवर्सिटी हैं जिसको इस रैंकिंग में जगह दी गई है। कौन कौन सी है वो यूनिवर्सिटी? तो एक तो है पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, ठीक है, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी है और दूसरी है कर्नाटका की जेएसएस एकेडमी। तो देख लेते हैं, कर्नाटका की जेएसएस एकेडमी हो गई। इसके अलावा हमारी पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी को भी रैंकिंग मिली है टॉप 200 में, जबकि टॉप 100 में 81 पोजीशन पे कौन है? अमृता विश्वविद्यापीठम है जो कि तमिलनाडु की है। ठीक है, अगर हम पहली रैंकिंग की बात करते हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत 1240 यूनिवर्सिटीज को शामिल किया गया था 98 कंट्रीज की, अंठानवे देशों के 1240 विश्वविद्यालयों को यहाँ पर शामिल किया गया था। और पहले नंबर पे कौन आया है? तो यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स, जो कि यूनाइटेड किंगडम की यूनिवर्सिटी है, यूके की है, जिसका फर्स्ट नंबर है। यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी ऑस्ट्रेलिया की, जिसका नंबर सेकंड है, और आरएमआईटी यूनिवर्सिटी ये भी ऑस्ट्रेलिया की है, जिसका नंबर थर्ड है। और भारत में टॉप 100 में केवल एक ही यूनिवर्सिटी है। इतनी चीजें आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए अगली न्यूज है डीसीबी बैंक के बारे में। DCB bank acquire 9% stake in the Techfino Capital. तो डीसीबी बैंक ने 9% जो है स्टेक मतलब शेयर्स परचेस कर लिए हैं किसके? टेकफिनो कैपिटल के। ये न्यूज जो है 21 अप्रैल की है। डीसीबी बैंक लिमिटेड के द्वारा 9% स्टेक या शेयर्स परचेस कर लिए गए हैं टीसीपीएल के, टेक्नोफिन कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड के। ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। ठीक है, इसके अलावा थोड़ी और बातें अगर हम कर लेंगे कि टेकफिनो कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड क्या है। इसकी स्थापना 2018 में हुई थी। ये बेंगलोर बेस्ड एक कंपनी है जिसके फाउंडर जयप्रकाश पात्रा थे। ठीक है, अगर डीसीबी बैंक के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1930, 1930 में हुई थी। मुंबई महाराष्ट्र इसका हेड ऑफिस है। इसके वर्तमान में जो एमडी हैं वो है मुरली नटराजन। इनके बारे में हमने दो, दो दिन पहले न्यूज में पढ़ा था, मुरली नटराजन। और इसकी जो टैगलाइन है वी वैल्यू यू, इसकी टैगलाइन है, काफी अच्छी टैगलाइन है। ठीक है, पीडीएफ कहाँ मिलेगा? तो पीडीएफ देखिए अभी सर ने आपको लिंक शेयर की थी, आपको पीडीएफ वहां से मिलेगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक पे क्लिक करके भी आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको भी इंपॉर्टेंट लिखेंगे आप। Haryana and Delhi to host fourth Khelo India Youth Game 2021 from the 21st November to the fifteenth 5 December 2021। तो हरियाणा और दिल्ली में खेलो इंडिया यूथ गेम को आयोजित किया जाएगा। ये खेलो इंडिया यूथ गेम का फोर्थ नंबर का एडिशन होगा। खेलो इंडिया यूथ गेम जो है 21 नवंबर से 5 दिसंबर तक भारत में होस्ट किए जाएंगे। ये पहली बार ऐसा हो रहा है, पहली बार ऐसा हो रहा है कि खेलो इंडिया यूथ गेम जो है वो जनवरी में जनरली होस्ट किए जाते थे। पहला बार ऐसा हो रहा है कि नवंबर दिसंबर के महीने में खेलो इंडिया यूथ गेम को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, साथ ही साथ मल्टीपल सिटीज में, हरियाणा और दिल्ली में सेटअप किया जाएगा खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का। ठीक है, पंचकुला में, अंबाला में, चंडीगढ़ में, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट सिटीज में ये कार्यक्रम होगा।
ऐसी बात हमारी जो मीटिंग हुई है उसमें कही गई है। ठीक है, इतनी बातें आपको याद रखनी है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ होंगे? हरियाणा और दिल्ली में खेले जाएंगे। अब आगे की बात कर लेते हैं, तो ये जो खेलो इंडिया यूथ गेम है ये इनको कंडक्ट कौन कराता है? तो sport authority of India SAI के द्वारा ये under the ministry of youth and sport affairs के द्वारा ये कराई जाती है। किरण रिजिजू वर्तमान में स्पोर्ट मिनिस्टर है हमारे पास। अच्छा, खेलो इंडिया यूथ गेम के बारे में अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 25 टाइप के स्पोर्ट्स खेले जाएंगे। कितने प्रकार के गेम खेले जाएंगे? 25 प्रकार के स्पोर्ट्स खेले जाएंगे और जिसमें 5 ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स भी शामिल हैं। ठीक है, ये हमारे खेलो इंडिया यूथ गेम का फोर्थ नंबर का एडिशन होगा। साथ ही साथ ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का जो होता है ब्रिक्स गेम्स, तो ब्रिक्स गेम 2021 भी इसी समय खेलो इंडिया गेम्स के समय ही ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। इतनी बातें आपको याद रखनी है। A sport expo will also be organized during the Khelo India Games 2021। इसमें 8500 प्लेयर्स अलग-अलग कंट्रीज के शामिल होने वाले हैं। आइए अब हम प्रैक्टिस क्वेश्चन की बात करते हैं। फटाफट एक बार लिंक को शेयर कर दो, फटाफट लिंक को एक बार शेयर कर दो। वीडियो के अंत में आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिलेगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। जिन लोगों का आंसर सही होगा उनको हम अपने प्रेजेंटेशन में शामिल करेंगे। जो नए हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे और याद रखेंगे कि डेली सुबह साढ़े छः बजे मेरी current affairs की क्लास होती है। तो पहली न्यूज़ देखेंगे, पहला हमारा static question, where is the headquarter of the International Hockey Federation located? International Hockey Federation का मुख्यालय कहाँ पर है? जल्दी से फटाफट आंसर करो। <laughs> अरे अभिषेक जी, चलो आंसर बताएंगे। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? जॉर्डन में, New York, USA, Rome, Italy, Lausanne, Switzerland. क्या कहना है आपका इस बारे में? तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल बर्न। बिल्कुल जो हमारा यूरोप में आता है स्विट्जरलैंड, जिसके कैपिटल है बर्न, इसको खेल का मैदान कहा जाता है। तो लुसाने स्विट्जरलैंड बिल्कुल सही आंसर, आंसर है। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय यहीं पर स्थित है। तो Rajiv Gandhi combined cycle power plant is located at, Rajiv Gandhi संयुक्त साइकिल पावर प्लांट कहां पर स्थित है? केरला, वेस्ट बंगाल, गुजरात या फिर उत्तर प्रदेश? आंसर करेंगे। तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? केरला। तो Rajiv Gandhi combined cycle power plants कहाँ पर है? केरला में स्थित है। ठीक है, केरला से आपको याद रखना है कि केरला जो है वो पेरियार रिवर के पास है, पेरियार रिवर, और वेम्बनाड लेक भी जो है वो केरला में स्थित है। हर साल यहाँ पर आपको नेहरू ट्रॉफी देखने को मिलेगी। नेहरू ट्रॉफी भी जो है वो केरला में आयोजित की जाती है। अगला प्रश्न है, श्री गुरु गोविंद सिंह जी एयरपोर्ट ये कहाँ पर है? तो गुरु गोविंद सिंह जी एयरपोर्ट कहाँ है? उड़ीसा में, हरियाणा में, महाराष्ट्र में या फिर पंजाब में?
तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? महाराष्ट्र में गुरु गोविंद सिंह। ऐसा नाम लग रहा है कि पंजाब में होगा, लोग कंफ्यूज होंगे, लेकिन श्री गुरु गोविंद सिंह जी एयरपोर्ट जो है वो आपके महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। Thank you Adarsh Yadav ji. चलो अगला देख लेते हैं। Phaguna is the folk dance performed in which state? Phaguna जो है एक भारतीय लोक नृत्य है, ये किस राज्य में आयोजित होता है? बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर उत्तराखंड? मैंने बोला था ना लोग कंफ्यूज होंगे पंजाब के नाम से, और वही हो रहा है। देखिए महाराष्ट्र, बिल्कुल मधुमय मंडल जी महाराष्ट्र, बिल्कुल क्रिकेटर जी, हिंदी मीडियम के बच्चे साइंस बिल्कुल ले सकते हैं। <clears throat> तो सही आंसर हो जाएगा फगुना कहाँ होता है? बिहार में होता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ए बिल्कुल सही आंसर है बिहार। नेक्स्ट है Sanjay Gandhi National Park is located in which state? Sanjay Gandhi राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बहुत ही फेमस है ये नेशनल पार्क। असम, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु या फिर महाराष्ट्र? तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? महाराष्ट्र में स्थित है संजय गांधी नेशनल पार्क, जिसको डुबरी नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। संजय गांधी बोरीवली में आता है, तो संजय गांधी नेशनल पार्क जो है वो महाराष्ट्र में है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which part of India is the Veer Savarkar International Airport situated? तो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? अंडमान एंड निकोबार, चंडीगढ़, पंजाब या फिर दिल्ली? चलो आंसर करेंगे। रश्मि जी बिल्कुल महाराष्ट्र में सही कह रहे थे आप लोग। हाँ जी, तो देखिएगा जो वीर सावरकर थे उनको सेलुलर जेल में रखा गया था, और सेलुलर जेल कहाँ पर है? अंडमान एंड निकोबार में है। तो इनको काले पानी की सजा हुई थी, इसलिए अंडमान निकोबार में ही वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन देखेंगे, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। India has been elected by the accumulation to the three bodies of the UN Economic and Social Council. आपको बताना है कि इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का हेड ऑफिस कहाँ पर है? वियना ऑस्ट्रिया में, रोम इटली में, न्यूयॉर्क सिटी यूएसए में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में या फिर पेरिस फ्रांस में। जो भी आपका आंसर होगा यहाँ चैट सेक्शन में मत दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो जिन लोगों के सही आंसर होंगे उनको हम अपने प्रेजेंटेशन में शामिल करेंगे। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन की लिंक में मिलेगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, I hope आप लोगों को सारी न्यूज़ समझ में आई होंगी, स्टैटिक पॉइंट्स भी समझ में आए होंगे। तो जाते जाते एक बार लाइक बटन पे क्लिक कर देंगे। आंसर जो भी होगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अपने फ्रेंड को एक बार लिंक को शेयर कर दीजिएगा। जो पहली बार हमारी क्लास में आज welcome हुआ है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन उसको मिलते रहेंगे। तो मिलेंगे हम अपने नए सेशन के साथ मॉर्निंग सिक्स थर्टी ए एम। हाँ, आप में से जो भी बच्चा ग्रुप, ग्रुप डी या फिर RRB NTPC phase number two, CBT two या फिर एसएससी का एग्ज़ाम कर रहा है, तैयारी कर रहा है और वो जनरल साइंस पढ़ना चाहता है, तो शाम को, डेली शाम को चार बजे मेरी यूट्यूब पे क्लास होती है जहां पर एमसीक्यू की सीरीज़ चल रही है। आज हम एमसीक्यू का सीरीज़ का पार्ट नंबर ट्वेल्व डिस्कस करेंगे, तो आप लोग वहां पर भी जुड़ सकते हैं।